रिजल्ट आने से पहले कमलनाथ को गुस्सा आया और ये गुस्सा क्यों आया मैं आपको बता दूँ दिरसल बाला का हाट से भी एक वीडियो सामने आया उसके बाद कमलनाथ जो है उनका गुस्सा निकला है प्रशाशन पर और ये प्रशाशन पर गुस्सा निकलने की वज़ पर रहें क्या लिखा कमलनात ने यह मैं आपको बता देता हूं द्रसल बालाघाट से स्ट्रॉंग रूम खुलने के बाद का एक वीडियो आया और उस वीडियो को लेकर कॉंग्रेस को आशंका हुई के कहीं स्ट्रॉंग रूम में जिस तरीके से डाक मत पत्रों का बंडल बा भूले जाने और छिड़ छाड की आशंका का एक वीडियो सामने आया है जिसकी शिकायत निरवाचना आयोग में कॉंग्रेस पार्टी ने की है यह अत्यंद गंभीर मामला है दोशियों पर ततकाल कारवाई की जानी चाहिए मैं कॉंग्रेस कार करता हूं का आवाहन करता और कोई गड़बड़ी ना होने दें तो कमलात ने ये जो है बात लिखी है और इसमें कमलात ने सीधे तोर पर कॉंग्रेस कार करता हूं को अलट पर रहने को कह दिया है दिरसल मैं आपको पूरा मामला बता देता हूं बाला घाट में स्ट्रॉंग रूम खोला गया था डा मैं स्ट्रॉंग रूम खोला घाट ने सुचना दी है दोनों ही दलों के अजेंटों को कि वो आने उस वक्त जब.. एक छोला गया था प्रशाशन का तर्क ये भी था कि CCTV केमरे हैं सब कुछ देखा जा सकता है लेकिन हाँ इतना जरूर है कि जिस तरीके से ये वीडियो सामने आया उसके बाद कॉंग्रेस में हल चल बड़ी ऐसी हल चल बड़ी कि कॉंग्रेस को आशंका लग रही है और कमलात खुद इस मामले में एक्टिव हो गए उन्होंने सीधे तोर पर इसे गंभीर मामला बताते हुए प्रशाशन पर सवाल खड़े किये हैं मदप्रदेश में 2023 का घमासान काफी जोरों पर है और ऐसा घमासान है इतना कड़ा घमासान है और बड़ा घमासान है कि यहाँ पह आप सोची कि डाक मद पत्रों पर भी कॉंग्रेस की पैनी नजर है ऐसी पैनी नजर कि खुशक को लगता है कहीं इसमें गड़बड़ी ना हो जाए यही वज़ा है कि यही वज़े है कि कॉंग्रेस पहले से ही अलट मोट पर है और यही बज़े है कि उन्होंने सीधी तोर पर इसे अत्यन्द गंबीर मामला बताया और प्रशाशन पर सवाल खड़े किये हैं दरसल जिस तरीके से स्ट्रोंग रूम खुला जैसे मैंने आपको बताया कि शुवात में असर लगा बाद में हला कि ये बात इस पस्ट भी हूँ कि कॉंग्रेस के जो स्थानी कार करता है जो प्रत्याशी वहां पहुँच गए थे और उसके बाद तस्वीर साफ हुई प्रशाशन से उनकी बातचीत भी हुई लेकिन जैसे मैं कहा रहा हूँ कि डाक मत पत्रों को लेकर भी कॉंग्रेस अलट पर है और इस पर नजर बनाए हुए है आप देखते रहें MP तर हुआ हुआ